हलो अब्रीवान मैं हूँ आशा और आप सबको आशा डिल कूकिंग में स्वागत है तो आज हम तयार करना जा रही हूँ मागूर मसली और आलो की सालन तो चले रेसिपी शुरू करती हूँ बहुत आसान है और जट पर बन जाती है एकी पोट में ही तयार होती है दिखने में जितना लजिस लेग रही है ना खाने में उससे कई ज्यादा यमी और टेस्टी बन के तयार होती है तो बहुत आसान इससे और जट पर बनने वाला रेस बोड़निंग शर्सो और भीए दूख यूप रामिंट वेह कोया को तो देखिए किस तरह से पाउडर बन गई सरसु की बहुत य अच्छी पाउडर भी बन गई तो हमने पाउडर करकर ले लिया और इसमें हम कुछ मसला भी डाल देंगे और एक पेस्ट तयार करकर ले लेंगे तो ये शरसु की पाउडर बनके तयार हुए तो इसमें लेसन के किलिया मीर्ज और प्याज भी हम डाल देंगे तो ये हमने डाल दिया स्वादनसन नमक डाल देंगे एक चमस हल्दी पाउडर और भरकर एक चमस लाल मिर्स पाउडर और भुना कुटा हुआ ये धनिया और जीरा के पाउडर दो चमस हमने डाल दिया और इसमें हम तोड़ा सा पानी डाल कर एक बहुत ही अच्छी पेस्ट तयार करकर ले लेंगे तो देखिए हमने पेस्ट तयार करकर ले लिया और इसे हम एक साइट में रखेंगे तो यहाँ पर 500 ग्रम हमने देशी मागूर मशली ले लिया उसके साथ दो आलू कुपी सील कर काट कर ले लिया और यहाँ पर हम स्वादनसर नमक डाल देंगे मशली और आलू में तो हमने स्वादनसर नमक भी डाल लिया और साथ ही में हम डाल देंगे ये मसाला जो मसाला हमने तयार करकर ले लिया तो एक चमस मसाला हमने डाल लिया और इन मसाला को अच्छी तरह से मसली और आलो की सथ हम मिला लेंगे तो बहुत ही अच्छी तरह से हमने मिला लिया और मिला कर इस एक साइट में 10 मिनिट के लिए रखेंगे तो दस मिनित हो गई, दस मिनित बाद हम उसमें एक निम्बू निचूर कर डाल देंगे तो एक से देड़ चमस की कड़ेप हमने निम्बू की जूज डाल दिया मसली में और मसली में निम्बू की जूज डालने से जब हम तेल में मसली को फ्राइ करेंगे तो तेल की सीता बिल्कुल भी नहीं आएंगे यह हमारी टिप्स है और इस टिप्स को आप फोलो कीजिए तेल की सीता बिल्कुल भी नहीं आएंगे तो इसी तरह हम मिसली को फ्राइ कर रही हूँ और चार से पांच मिट के करीब हम इस मिसली को फ्राइ करकर ले लेंगे ज्यादा हम फ्राइ नहीं करेंगे 50% तक ही हम फ्राइ करेंगे तो मिसली फ्राइ हो गई और इसे हम फ्लेट में निकल रही हूँ और मिसली फ्राइ करने के बाद वापड़ हम डाल देंगे यह मेरनिट की हुए आलू, आलू को भी हम फ्राइ करकर ले लेंगे, तो आलू को डाल दिया, आलू को हमें फिर से 3-4 मिनिट इसी तरह लाते रहना है और पुंदे रहना है, तो आलू की कलर भी चेंज हो गई, यह भुनाई हो गई, और इसे भी हम वही प्लेट में निकाल ल करेंगे, तो आधा प्यास हमने स्लाइस करकर ले लिया, इसी प्यास को गॉल्डन ब्राउन होने तक हम भून लेंगे, तो देखी इसकी कलर भी चेंज हो गई, यह ची तरह से बुनाई हो गई, और उसमें जो हमने जो मसाला पीस कर रेखी थी, वह मसाला हमने डाल दिया, औ और 2 मिनित के करीब हम इसी तरह मीडियम फ्ले में फुनाई कर ले लेंगे, तो हमने 2 मिनित फुनाई करको ले लिया, और वही ग्रैंडिंग जार में ठोड़ा पाने डाल कर, हमने धुह कर, फिर से डाल लिया मसाला में, मुझली, अच्छे तरह के कुनाई हो गयी उसमें हम यह अलू भी ढालो भी डाल रही है। अलू और मसाला, को फिर से हम दो मिनिट में के लिए इसी तरह अलू के अंदर तक मसाला जाे यह दौ के जाए दो मिनिट हमने भई कर पका लिए तो दर देख ए तेल भी इसी तरह हलकी हाथों से डाल रही हूँ और बहुती हलकी हाथों से हमें इसे मिला लेना है मसाला के साथ आलू की साथ नहीं तो मसली तूट जाएंगे तो इसी तरह हमने मिला लिया और पेन पकर कर इसी तरह हिला भी हम देंगे और इसे धक कर 2 मिनित के करीब हम medium flame में पका लेंगे तो देखिए मसाला तेल सोर दिया और इसमें हम उबले हुए गरम पानी भी डाल रही हुँ तो हमने पानी डालने के बद पैन पकर कर इसी तरह हिलाकर एक समन करकर ले लिया और चार से पांच मिन के करिब हमने फिर से पका लिया अब हम इसमें डालेंगे यह टमाटर टमाटर डालने से इसके प्लेवार बहुत ही अच्छी आती है क्योंकि आलू की मीठा और टमाटर की खटास बहुत ही अच्छी लगती है और इसमें स्वादन असर हमने नमक भी डाल तो आपको जितना ग्रेवी चाहिए उससे थोड़ा ज्यादा पानी डाल दीजिए तो दस से बारा मिनित के लिए कि लिए मीडियों फ्लेम में हमने पका लिया तो यह बनके तयार हुए अभी हमने गैस के फ्लेम लो कर दिया और देखिए कितना तेस्टिल लेग रही है यह ब तो ये मगर मिशली की रेसिपी सबजियों के साथ बनके तयार हुए आलू और मगर मिशली की सालन बहुती यमी तेस्टी लजीज बनके तयार होती है तो जरूर आप इसे एक बाद तयार कीजिए तो उमीद है हमारी वीडियो आपको पसंद आई तो प्लीज प्लीज ज्यादा से ज्यादा श्यार कीजिए लाइक कीजिए और कमेंट करकर हमें बताए हमारी वीडियो कैसे बनी तो अभी तक हमारी चैनल को सबस्क्राइब नहीं किया तो प्लीज प्लीज सबस्क्राइब भी जरूर कीजिए और हमारी चैनल के साथ ही रही है और जो भी वर्स हमारी चैनल को सबस्क्रेब किया उन सब को हम दिल से धन्यवाद करती हूँ और अभी तक नहीं किया तो प्लीज फिर से एक बार कहती हूँ सबस्क्रेब जरूर कीजिए तो दिखने में जितना लेजिस लेग रही है, खाने में उससे कई ज्यादा यामी है, तो फिर मिलेंगे इसी तरह के नाय नाय रेसिपी के साथ, तब तक के लिए, बाई-बाई